नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
आज झारखंड में बढ़ेगा लॉकडाउन, सीएम करेंगे फैसला। झारखंड में 29 अप्रैल के बाद लॉकडाउन की अवधि बढ़ाने को लेकर मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में आयोजित बैठक में बुधवार को निर्णय लिया जाएगा। इसको लेकर अभी से संभावना जताई जा रही है कि सरकार अवधि बढ़ा सकती है। हालांकि अधिकृत तौर पर कोई निर्णय बैठक के बाद होगा। माना जा रहा है कि आगे भी निर्माण उद्योग समेत तमाम आर्थिक गतिविधियों पर कोई पाबंदी नहीं लगाई जाएगी। इस मुद्दे पर मुख्यमंत्री अपने कैबिनेट सहयोगियों से भी विचार कर सकते हैं। 28 अप्रैल से 2 मई तक बारिश। राजधानी रांची सहित आसपास के इलाकों में अगले 48 घंटा के अंदर तापमान में बढ़ोतरी का आसार है। बता दें 28 अप्रैल को अधिकतम तापमान 40 डिग्री सेल्सियस पहुंच सकता है। मौसम विभाग की माने तो आगामी 29 अप्रैल से 2 मई तक आसमान में बादल छाए रहेंगे। तेज हवा और गर्जन के साथ बारिश की संभावना बनी हुई है। बता दें पिछले 24 घंटे में अधिकतम तापमान सैंतीस पॉइंट छः डिग्री सेल्सियस, वहीं न्यूनतम पच्चीस पॉइंट एक डिग्री सेल्सियस रहा। पारा शिक्षकों की सरकार को चेतावनी, हमें भी एक माह का दे अतिरिक्त मानदेय। एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा के रांची जिला अध्यक्ष शकील ने राज्य सरकार को पत्र लिखकर कहा है कि इस संकट की स्थिति में चिकित्सक एवं स्वास्थ्यकर्मियों के अलावा कोरोना वॉरियर्स के रूप में पारा शिक्षकों को भी विभिन्न अस्पतालों में विभिन्न जगहों पर मजिस्ट्रेट के रूप में तैनात किया गया है। कोविड नाइन्टीन अस्पतालों के वार्ड में आईसीयू में रहकर मरीजों की देखभाल कर रहे हैं। कई पारा शिक्षक तो ऐसे हैं जो रमजान माह में भी रोजा रखते हुए कोविड नाइन्टीन ड्यूटी को ईमानदारी पूर्वक निभा रहे हैं। इन्हें भी संक्रमण होने की पूरी संभावना है। पारा शिक्षक अल्प मानदेय भोगी भी हैं। इस कार्य के लिए कोई अतिरिक्त मानदेय भत्ता भी उन्हें नहीं मिल रहा है, न ही कोई सरकारी सुविधा मिलती है। झारखंड में आज से 18 प्लस के लिए कोरोना वैक्सीन रजिस्ट्रेशन शुरू। झारखंड में 18 से 44 वर्ष के नागरिकों का कोरोना टीकाकरण के लिए बुधवार से रजिस्ट्रेशन शुरू होगा। हालांकि 1 मई से टीकाकरण शुरू होने पर अभी संशय है। दरअसल इस आयु वर्ग के लोगों को टीकाकरण के लिए कंपनियों से टीका मिलने पर अभी ठोस आश्वासन नहीं मिल पाया है। राज्य सरकार 25 लाख डोज को लेकर लगातार कंपनियों से बात कर रही है। ऐसे में इस आयु वर्ग के लिए टीका उपलब्ध होने पर ही टीकाकरण शुरू हो पाएगा। झारखंड के हमारे भाइयों का शव घर भेजवाने में मदद करे केंद्र सरकार, सीएम हेमंत। मुख्यमंत्री hemant Soren ने रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह से मंगलवार को दूरभाष पर बात कर ग्लेशियर टूटने से मृत झारखंड के ग्यारह निवासियों का पार्थिव शरीर परिवार को वापस भेजने को लेकर अपनाए जा रहे सीमा सड़क संगठन के रवैये पर खेद जताया है। मुख्यमंत्री ने रक्षा मंत्री से आग्रह किया है कि वह अपने अधीनस्थ अधिकारियों को इस संबंध में आदेश दे ताकि मृत मजदूरों का उनके परिजन अंतिम दर्शन कर सके।
केजरीवाल के आग्रह पर सीएम हेमंत ने झारखंड से भेजा अंठावन टन ऑक्सीजन। मुख्यमंत्री hemant Soren ने दिल्ली के सीएम के अनुरोध पर मंगलवार को अपने आवासीय कार्यालय से लीडे इंडिया लिमिटेड के चार लिक्विड मेडिकल ऑक्सीजन टैंकर को ऑनलाइन फ्लैग ऑफ कर जमशेदपुर से दिल्ली के लिए रवाना किया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा कि इस वैश्विक महामारी के दौर में पूरे देश में मेडिकल ऑक्सीजन की कमी है। हम सभी के लिए यह सौभाग्य की बात है कि आज हम अपने राज्य के साथ साथ दूसरे राज्यों को भी मेडिकल ऑक्सीजन की आपूर्ति करने में सक्षम हो पाए हैं। jharkhand police के चार एसपी, दस डीएसपी सहित 512 पुलिसकर्मी संक्रमित। jharkhand police के चार एसपी, दस डीएसपी, उन्नीस पुलिस इंस्पेक्टर व 108 दरोगा सहित 512 पुलिस पदाधिकारी कर्मी कोरोना वायरस से संक्रमित हो गए हैं। कोरोना वायरस का कहर इस कदर जारी है कि हर दिन संक्रमित पुलिस पदाधिकारियों कर्मियों की संख्या बढ़ती जा रही है। बता दें, तीन दिन पहले जहां jharkhand police में संक्रमित की संख्या 370 थी, वहीं दूसरी ही दिन यह संख्या चार सौ इकसठ हो गई और अब यह संख्या 512 पर पहुंच गई है। झारखंड सीएम हेमंत का फैसला, फ्री वैक्सीन के लिए 250 करोड़। स्वास्थ्य विभाग की पहल पर राज्य में 18 वर्ष से अधिक के लोगों को टीका देने के लिए टीका खरीदने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। बता दें, विकास आयुक्त की अध्यक्षता में बनी राज्य प्राधिकृत समिति को इसके लिए अधिकृत कर दिया गया है। वहीं एडवांस में 250 करोड़ रुपए की निकासी आकस्मिकता फंड से की जा सकेगी। इसे मुख्यमंत्री और कैबिनेट की अनुमति के लिए भेजा जाएगा। सीएम हेमंत ने स्वास्थ्य कर्मियों को सराहा। कोरोना वायरस संक्रमण पर प्रभावी नियंत्रण के लिए दिन रात मेहनत कर रहे स्वास्थ्य कर्मियों को राज्य सरकार एक माह का अतिरिक्त वेतन और मानदेय देगी। मुख्यमंत्री hemant Soren ने सोमवार को यह घोषणा की। उन्होंने कहा कि कोरोना संकट काल में कोरोना योद्धा दिन रात मेहनत कर सेवा में लगे हुए हैं। इसे देखते हुए राज्य सरकार ने फैसला लिया है कि कोविड काल में लगे चिकित्सा कर्मियों और चिकित्सकों को एक माह के वेतन और मानदेय के बराबर प्रोत्साहन राशि देगी। झारखंड में इकसठ सौ छब्बीस नए केस मिले हैं। झारखंड में 131 की मौत हुई है। झारखंड में कुल मौत की संख्या बाईस सौ छियालीस है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या इक्यावन हज़ार दो सौ बावन है। भारत में तीन लाख बासठ हज़ार दो सौ सत्तावन नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या दो लाख एक हज़ार एक सौ पैंसठ है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या उनतीस लाख बहत्तर हज़ार एक सौ छः है। भारत में दो लाख बासठ हज़ार उनचालीस मरीज स्वस्थ हुए हैं। वहीं झारखंड में भी बयालीस सौ सैंतालीस मरीज स्वस्थ हुए हैं। बता दें, भारत में अब तक कुल टीकाकरण चौदह करोड़ बावन लाख इकहत्तर हज़ार एक सौ छियासी है।
झारखंड में मिले इकसठ सौ छब्बीस नए मरीज इस प्रकार हैं। बोकारो दो सौ पचहत्तर, चतरा तैंतालीस, देवघर एक सौ उन्नीस, धनबाद दो सौ इक्कीस, दुमका एक सौ सतहत्तर, पूर्वी सिंहभूम नौ सौ बानवे, गढ़वा तिरसठ, गिरिडीह एक सौ आठ, गोड्डा अस्सी, गुमला एक सौ छब्बीस, हजारीबाग पाँच सौ चौरासी, जामताड़ा दो सौ छियासठ, खूंटी अड़सठ, कोडरमा एक सौ अट्ठासी, लातेहार एक सौ पैंतालीस, लोहरदगा एक सौ तिरसठ, पाकुड़ बारह, पलामू एक सौ छब्बीस, रामगढ़ तीन सौ एक, रांची पंद्रह सौ चौहत्तर, साहेबगंज तिरसठ, सरायकेला बानवे, सिमडेगा उनासी, पश्चिमी सिंहभूम से एक सौ पचपन मरीज मिले हैं। बता दें झारखंड में एक सौ इकतीस मरीज की मौत हुई है, जो रांची से इकसठ, पूर्वी सिंहभूम चौदह, रामगढ़ नौ, हजारीबाग छः, गिरिडीह खूंटी पाँच पाँच, जामताड़ा चार, बोकारो देवघर कोडरमा पश्चिमी सिंहभूम धनबाद से तीन तीन, लातेहार पलामू सरायकेला व सिमडेगा में दो दो, वहीं दुमका गोड्डा गुमला लोहरदगा में एक एक मरीज की मौत हुई है। झारखंड में स्वस्थ हुए बयालीस सौ सैंतालीस मरीज इस प्रकार हैं। बोकारो एक सौ इकहत्तर, चतरा अंठावन, देवघर एक सौ चौरानवे, धनबाद एक सौ इकसठ, दुमका एक सौ सोलह, पूर्वी सिंहभूम सात सौ छः, गढ़वा चौरासी, गिरिडीह चौरासी, गोड्डा दो सौ ग्यारह, गुमला निन्यानवे, हजारीबाग दो सौ अंठानवे, जामताड़ा इक्यावन, खूंटी एक सौ बीस, कोडरमा तीन सौ एक, लातेहार एक सौ बाईस, लोहरदगा चौहत्तर, पाकुड़ सत्ताईस, पलामू एक सौ चौहत्तर, रामगढ़ एक सौ सत्रह, रांची सात सौ उनहत्तर, साहिबगंज एक सौ इकतालीस, सरायकेला तेरह, सिमडेगा तीस, पश्चिमी सिंहभूम से एक सौ छब्बीस मरीज स्वस्थ हुए हैं। रिम्स के ट्रामा सेंटर में बेड दिलाने के नाम पर वसूलते थे पचास पचास हजार, तीन गिरफ्तार। रिम्स के ट्रामा सेंटर में बेड दिलाने के नाम पर मरीजों के परिजनों से तीस से पचास हजार रुपये की वसूली का मामला सामने आया है। इस मामले में बरियातू पुलिस ने तीन दलालों को गिरफ्तार किया है। एसबीआई में क्लर्क के बावन सौ सैंतीस पदों पर भर्ती। देश के सबसे बड़े bank State Bank of India ने क्लेरिकल कैडर में जूनियर एसोसिएट के पदों पर भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी किया है। बता दें कुल बावन सौ सैंतीस वैकेंसी निकाली गई है। ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। इच्छुक उम्मीदवार S B I dot C O dot in पर जाकर सैंतीस मई दो हज़ार इक्कीस तक आवेदन कर सकते हैं। आठवीं कक्षा तक के एक लाख अट्ठाईस हजार सामान्य छात्रों को छात्रवृत्ति देने की तैयारी। झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद के निदेशक ने मुख्यमंत्री विशेष छात्रवृत्ति योजना के तहत वर्ष 2020-21 के लिए छात्रवृत्ति राशि की गणना करने का निर्देश दिया है। कहा गया है कि विद्यार्थियों के लिए छात्रवृत्ति की राशि की गणना 10 माह के लिए करते हुए विहित प्रपत्र में ईमेल के माध्यम से सूचना 15 मई तक उपलब्ध कराई जाए। सरकारी प्रारंभिक विद्यालय के सामान्य वर्ग के एक लाख अट्ठाईस हजार दो सौ बानवे विद्यार्थी को उक्त छात्रवृत्ति राशि उपलब्ध कराई जानी है।
मुख्यमंत्री श्रमिक योजना में पच्चीस हजार पाँच सौ पंद्रह श्रमिकों ने कराया पंजीयन। राज्य में मुख्यमंत्री श्रमिक योजना शुरू होने के आठ माह में पच्चीस हजार पाँच सौ पंद्रह श्रमिकों ने पंजीयन कराया है। बता दें अठारह हजार नौ सौ तिरासी श्रमिकों को स्थानीय निकायों ने जॉब कार्ड दे दिया है। हालांकि योजना के तहत काम मांगने वाले श्रमिकों की संख्या काफ़ी कम है। योजना के तहत निबंधित श्रमिकों में से अब तक केवल सत्ताईस सौ संतानवे ने ही सरकार से काम मांगा है। चौबीस सौ सात शहरी श्रमिकों को कार्य आवंटित भी किया गया है। Irfan Ansari CM relief fund में देंगे तीन माह का वेतन। झारखंड प्रदेश कांग्रेस कमेटी के कार्यकारी अध्यक्ष सह जामताड़ा विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी ने अपने तीन महीने का वेतन मुख्यमंत्री राहत कोष में देने का निर्णय लिया है। मौके पर विधायक इरफान अंसारी ने कहा कि कोरोना वायरस एक विकराल रूप लेता जा रहा है और खासकर इसकी दूसरी लहर काफ़ी घातक और जानलेवा है। इसी को देखते हुए मैंने यह निर्णय लिया है। रांची डीसी ने सीएससी कोविड केयर वैन का किया उद्घाटन। कोरोना काल में रांची वासियों की सुविधा के लिए जिला प्रशासन द्वारा लगातार एक के बाद एक पहल की जा रही है। बता दें इसी घड़ी में मंगलवार को सीएससी कोविड केयर वैन का शुभारंभ किया गया। उपायुक्त रांची छवि रंजन ने हरी झंडी दिखाकर सीएससी कोविड केयर वैन का शुभारंभ किया। ये वैन जिले के अलग अलग प्रखंडों में लोगों में जागरूकता करने के साथ साथ उन्हें जरूरी सेवा भी मुहैया कराएगी। रांची में अब जगह बदल बदल कर होगी एंटी क्राइम चेकिंग। कोरोना महामारी के दौरान भी रांची पुलिस क्राइम कंट्रोल के लिए लगातार अलग अलग प्रयोग और तैयारी कर रही है। रांची में आपराधिक घटनाओं पर रोकथाम के लिए नियमित तौर पर एंटी ट्रेन चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है। हर दिन रात के आठ बजे से सुबह पाँच बजे तक चेकिंग की जा रही है। एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा के निर्देश के बाद रांची के उन्नीस थाना क्षेत्रों में एंटी क्राइम चेकिंग के लिए छियालीस चेकिंग पॉइंट बनाए गए हैं। सड़कों पर टमाटर फेंक रहे किसान। चतरा के गिदौर के खेतों में आइए और फ्री में टमाटर ले जाइए, यह घोषणा प्रखंड के टमाटर फसल करने वाले किसानों ने कर रखी है। टमाटर का बाजार नहीं होने से किसान खून के आंसू रो रहे हैं, इनकी कमर टूट गई है। बता दें टमाटर की फसल कर किसान पूरी तरह से कंगाल बन गए हैं, उनका हाल बेहाल हो गया है। स्थिति ऐसी है कि फ्री टमाटर लेने वाला नहीं मिल रहे हैं। किसान खेत में ही टमाटर छोड़ दे रहे हैं। दर्जनों एकड़ में लगी टमाटर यहाँ के खेतों में सड़ रहा है। केंद्र सरकार ने झारखंड को दी चेतावनी। भारत सरकार ने राज्य सरकार को कोरोना वायरस से फैल रहे संक्रमण को लेकर एहतियात बरतने का निर्देश दिया है। केंद्र सरकार के स्तर से ऐसे सभी राज्य जहां दस फीसद से अधिक पॉजिटिविटी रेट है, पत्र लिख सख्ती बरतने का निर्देश दिया गया है। ऐसे सभी राज्यों में कंटेनमेंट प्लान सख्ती से लागू करने की हिदायत के साथ ही जांच को बढ़ाने को भी कहा गया है।
केंद्र से मिले खाद्यान्न गरीबों तक शत प्रतिशत वितरण मुख्यमंत्री करे सुनिश्चित, दीपक प्रकाश। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सांसद दीपक प्रकाश ने केंद्र सरकार की ओर से खाद्यान्न दिए जाने के फैसले का स्वागत किया है। उन्होंने स्वागत करते हुए हेमंत सरकार पर लापरवाही और संवेदनहीनता का आरोप लगाते हुए मंगलवार को कहा है कि हेमंत सरकार की असफलता के कारण पिछले वर्ष गरीब भूखे सोने को मजबूर हुए। केंद्र सरकार द्वारा दिया गया अनाज गोदामों और गाड़ियों में सड़ता रहा। उन्होंने कहा है कि कोरोना के मद्देनजर 80 करोड़ गरीब लोगों को केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत मई और जून 2021 में मुफ्त अनाज उपलब्ध कराने का फैसला लिया है। बिना मास्क बाहर निकलने पर पुलिस ने मुर्गा बना सड़क पर दौड़ाया। कोरोना दिनों दिन विकराल रूप धारण करता जा रहा है। इसके बावजूद लोग इस जानलेवा संक्रमण के प्रति जरा भी गंभीरता होते नजर नहीं आ रहे हैं। रोजाना बिना मास्क के सैकड़ों लोग बेधड़क सड़कों पर घूमते निकल रहे हैं। वैसे लोगों को सीधा करने के लिए अब पुलिस भी सख्त रुख अख्तियार कर रही है। बता दें, सड़क पर बिना मास्क के घूमने वाले वैसे लोगों को अब पुलिस मुर्गा बनवा सड़कों पर दौड़ा रही है। धन्यवाद।